हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। लगभग दो से तीन दिनों तक pakistan occupied kashmir में मैसिव प्रोटेस्ट देखा गया, जहां पे तकरीबन सभी लोग pakistan occupied kashmir के सड़क पे आ गए और इस प्रोटेस्ट को रोकने के लिए लोकल police को बहुत ही ब्रूटल फोर्स का इस्तेमाल करना पड़ा। साथ में इसी प्रोटेस्ट में pakistan occupied kashmir के लोग बढ़ चढ़कर ये डिमांड कर रहे थे कि उनको भारत के साथ मिलना है। हालांकि इस तरीके का प्रोटेस्ट pakistan occupied kashmir में या इनफैक्ट पूरे के पूरे पाकिस्तान में पहले भी होता हुआ आ रहा, आज भी हो रहा और पॉसिबिलिटी काफी हाई है कि आगे भी होता रहेगा। इस वीडियो में हम जानेंगे कि एग्जैक्टली pakistan occupied kashmir में और क्या हुआ। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सो, हम कुछ देर के लिए ये भूल जाते हैं कि ये जो इंसिडेंट हुआ है ये pakistan occupied kashmir में हुआ है, और एज ए स्टूडेंट हम चीज़ों को एनालाइज करते हैं कि अगर कहीं पे भी प्रोटेस्ट होता है या कहीं के लोग अगर सड़कों पे उतरते हैं तो क्या वजह हो सकते हैं। तो कुछ जो बेसिक चीज़ है वो ऑलमोस्ट हर जगह कॉमन ही देखने को मिलता है, चाहे वो अगर हम प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में देखें तब भी या अगर हम आज के पाँच सौ साल पहले देखें तब भी। लोग सड़कों पे तभी आते हैं जब उनका जो बेसिक रिक्वायरमेंट है वो पूरा नहीं हो पाता है। बेसिक रिक्वायरमेंट कहने का मतलब है कि आज के अगर हम पर्सपेक्टिव में बात करें तो एटलीस्ट दो टाइम का खाना, basic health care facilities, road, electricity, ये सब हम कह सकते हैं कि बहुत ही बेयर मिनिमम चीज़ है आज के डेट में सर्वाइवल के लिए, और साथ में रीजनेबल प्राइस। अगर pakistan occupied kashmir या दुनिया के किसी भी हिस्से में अगर लोग इस तरीके से प्रोटेस्ट करते हैं तो वो ये बताता है कि उस देश का जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो बेहद खराब है। और बार बार दोहराने की जरूरत नहीं है कि पाकिस्तान एज एन कंट्री ये जब से भारत से अलग हुआ तब से इसके पास ना इनके कोई खुद के फॉरेन पॉलिसी थे, ना इनका कोई इंटरनल पॉलिटिकल स्टेबिलिटी था। एज अ रिजल्ट पाकिस्तान महज एक देश सिर्फ कागजों भर में सीमित होकर रह गया। उसके बाद अगर बात किया जाए इस स्पेसिफिक घटना के बारे में तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि कम से कम सौ से भी अधिक लोग इस पूरे इंसिडेंट में घायल हुए हैं और एक police वाले की भी इसमें जान चली गई है। इस चीज को अगर हम सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो शायद हम इस चीज का जो गहराई है उसको नहीं समझ पाएंगे। कोई भी देश सोशल वेलफेयर प्रोग्राम करते हैं या उन सब सोसाइटी के लोगों को टारगेट करते हैं जो किसी भी तरीके से कमा नहीं पाते हैं। अगर आप भारत की बात करें तो भारत में भी अलग-अलग राज्यों में या सेंट्रल गवर्नमेंट अपने-अपने हिसाब से सोशल वेलफेयर प्रोग्राम को चलाते हैं, जहां पे वो जो बेयर मिनिमम चीज़ होता है, जैसे कि जो खाना हो गया या सरकारी स्कूल हो गया या ऐसे और भी बहुत सारे चीज़ होते हैं वो देते हैं, ताकि उससे क्या होता है कि उस देश के जो लोग हैं वो प्रोटेस्ट ना करने शुरू करें और उस देश का जो यूनिटी है वो बरकरार रहे। तो कहने का मतलब है कि कोई भी देश सोशल वेलफेयर प्रोग्राम में तभी इन्वेस्टमेंट कर पाएगा जब उस देश की इकॉनमी अच्छी होगी। जब देश की इकॉनमी अच्छी नहीं होगी तो वो देश के पास जितना मर्जी उतना मिनरल्स रहे, वो देश कभी भी देश नहीं रहेगा। वहां पे मल्टीपल वायलेंस हर रोज होंगे और कोई ना कोई प्रोविंस हर रोज ये डिमांड करेगा कि उसे अलग हो जाना है, जो कि हम साफ देख सकते हैं पाकिस्तान के केस में। सो अगर हम Mirpur एसपी के स्टेटमेंट को माने तो जो एक police वाले की जान गई है उनका नाम था Adnan Qureshi, और ये चीज़ भी मानना काफ़ी इंपॉसिबल है कि जिस एरिया में प्रोटेस्ट हो रहा था वहां पे अगर सौ लोग जख्मी होते हैं तो डेफिनेटली बहुत सारे लोगों की इसमें जान गई होगी, क्योंकि चांसेस ये होता है कि रिपोर्टिंग नहीं किया जाता है, अगर रिपोर्टिंग ढंग से किया जाए तो पब्लिक के बीच में जो एंगर है वो भी काफ़ी बढ़ जाता है और चांसेस काफ़ी हाई हो जाता है कि और भी अलग अलग जगहों पे जहाँ पे लोग सरकार से खुश नहीं है वो लोग भी फिर प्रोटेस्ट करना शुरू कर देते हैं। जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में रिक्वेस्ट करता हूं कि हमें जियोपॉलिटिकल न्यूज़ को बहुत ही न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से समझना चाहिए, तभी जाके हम उस चीज़ को अच्छे तरीके से एनालाइज कर पाएंगे। ये हमारे सामने पाकिस्तान का मैप है और पाकिस्तान से 24 नदियां गुजरती है, जो कि किसी भी देश के लिए, खास करके जो पाकिस्तान का साइज है, इसके लिए बहुत ही एनफ है। कहने का मतलब है कि इनके पास पर्याप्त पानी है। वहीं अगर बात किया जाए पाकिस्तान एज एन कंट्री का, तो इनका जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है, अगर यही ज्योग्राफिकल लोकेशन किसी और देश को मिला होता तो वो टूरिज्म से इतना कमा लेता कि शायद उसे और किसी चीज के ऊपर फोकस ही नहीं करना पड़ता। अब अगर मैं आपको इसी गूगल मैप में अगर मैं आपको फोटो दिखाऊं तो आप ये देख सकते हैं कुमरात वैली है, जो कि मुझे कहने की जरूरत नहीं कि ये कितना खूबसूरत है। अगर मैं और भी कहीं स्क्रॉल करता हूं तो ये भी एक रैशून है जो कि खैबर पख्तूनख्वा में आता है। ऐसे आपको मल्टीपल लोकेशंस मिल जाएंगे जो ये बताता है कि पाकिस्तान एज एन कंट्री या इसका जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है ये काफी रिच है। लेकिन उसके बाद जिस तरीके से पाकिस्तान भारत से अलग हुआ और उसके बाद जाके वो यूएस की गोदी में जाके बैठ गया और बहुत सालों तक यूएस उसे इस्तेमाल किया, या यूं कह ले कि पाकिस्तान के जो लीडर्स हैं वो अपने आप को यूएस के सामने नीलाम कर दिए। और उसके बाद अब 2015 के आसपास से जिस तरीके से पाकिस्तान अपने आप को चाइना के हवाले कर दिया, अब जो भी जो बचा खुचा रह गया पाकिस्तान में वो अब चाइना लूट रहा। ये हमारे सामने लेटेस्ट आर्टिकल है जहां आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान का जो इन्फ्लेशन है वो लगभग 20% के आसपास कहीं ट्रेंड कर रहा और पाकिस्तान की जो इकॉनमी है वो सिर्फ आईएमएफ के लोन पे ही डिपेंडेंट है। और ये आईएमएफ का लोन पाकिस्तान को तभी मिलता है जब पाकिस्तान वो सारे काम करता है जो यूएस इससे करवाना चाहता है। वहीं अगर हम बात करें तो आईएमएफ से सबसे अधिक लोन कौन ले रखा है, तो उस लिस्ट में पाकिस्तान का पोजीशन चौथे नंबर पे आता है, इसके ऊपर ठीक यूक्रेन है। तो कहने का मतलब है कि इनके पास इतने आईएमएफ के लोन है और इनके पास कोई प्लान नहीं है। प्लान नहीं है क्योंकि इनके पास कोई पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है। तो तो क्योंकि अगर आपके देश में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं रहेगी तो कोई भी आपके देश में आके इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा। वहीं अगर बात किया जाए चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर की, तो 2015 में चाइना और पाकिस्तान मिलके इस डील को साइन करते हैं, जहां पे इनिशियली तो ऐसा दिखाया गया था कि जो लोकल मजदूर रहेंगे वो पाकिस्तान के ही लोकल मजदूर रहेंगे, लेकिन जैसे जैसे ये चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर आगे बढ़ता गया, चाइना अपने ही देश से जो लेबर होते हैं उसको मंगाना शुरू कर दिया। एज ए रिजल्ट ये होता है कि इस पूरे लोकल एरिया में, यानी कि पूरे पाकिस्तान के अलग अलग एरियाज में, वहां के जो लोकल लोग थे उनको रोजगार के नाम पे कुछ नहीं मिला और उनके ही जमीन पे ये सारे प्रोजेक्ट्स वगैरह बढ़ने शुरू हो गए, जिसके कारण क्या हुआ कि लोगों की जो नाराजगी है वो भी काफी बढ़ गई। उसके बाद जब ये प्रोजेक्ट साइन किया गया था यानी 2015 में, तो ये बताया गया था कि ये कुछ 25 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का प्रोजेक्ट है। वहीं आज के डेट में ये बढ़ के 60 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का प्रोजेक्ट हो गया या इनफैक्ट उससे भी ज़्यादा हो गया। और खास करके अगर बात किया जाए बलूचिस्तान प्रोविंस में, तो cpec में आने वाले जितने भी जो प्रोजेक्ट्स थे उसको टेम्पोरली वहां पे हॉल्ट कर दिया गया है, क्योंकि बलूच लिबरेशन आर्मी ने चाइनीज वर्कर्स के ऊपर इतने बम मारे कि अल्टीमेटली चाइनीज इंजीनियर्स का अब हिम्मत नहीं है कि वो बलूचिस्तान प्रोविंस में पहुंचे। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें और एज ए स्टूडेंट अगर हम इस चीज़ को समझना चाहें तो भले ये सब इंसिडेंट पाकिस्तान में हो रहे हैं, जो कि हमारे पर्सपेक्टिव से बहुत अच्छी बात है, लेकिन फिर भी हमें इन सब इंसिडेंट से सीखना चाहिए कि क्या गलती पाकिस्तान ने किया और क्या गलती हम नहीं दोहरा सकते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.